आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, Doubtnut में आपका स्वागत है। आज का हमारा क्वेश्चन है domain of definition of the function f x is equal to under root three cos inverse four x minus pi is equal to dash. तो इस क्वेश्चन में हमें एक फंक्शन गिवन है f x is equal to, हमें बस ये गिवन है under root three cos inverse four x minus pi. इस फंक्शन का हमें यहाँ पे डोमेन फाइंड करना है। तो डोमेन का मतलब होता है कि x की वो वैल्यूज जिस पर fx जो है वो डिफाइंड है, ठीक है। तो अगर हम इसके x की वैल्यूज अगर हम फाइंड करेंगे, फाइंड अगर हमें करनी है अगर x की वैल्यूज, तो यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे रूट की टर्म है, तो, तो हम जानते हैं कि रूट के अंदर की जो भी टर्म है वो पॉजिटिव होनी चाहिए। अगर पॉजिटिव नहीं होगी तो यहाँ पे फिर हमारे पास इमेजिनरी टर्म बनेगी, उस पर हमारा जो fx है वो डिफाइंड नहीं होगा। तो इसको, इसको वेल डिफाइन करने के लिए जो रूट के अंदर वाली जो टर्म है हमारे पास, हमारे पास रूट के अंदर वाली टर्म जो है वो है three cos inverse four x minus pi, यही टर्म है। तो ये टर्म या तो जीरो के इक्वल हो सकती है या फिर जीरो से बड़ी हो सकती है। तो इसको हम लिख सकते हैं greater than equals to zero. तो यहाँ से अगर हम x की जो भी वैल्यूज फाइंड करेंगे वही हमारी इस एफ एक्स का डोमेन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम इसको शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा cos inverse four x is greater than equals to pi by three. तो यहाँ से cos inverse फोर एक्स अगर पाई बाई थ्री से बड़ा है तो इसको अगर हम दोनों तरफ cos अप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा four x is greater than equals to cos pi by three, लिख सकते हैं इसको ऐसे, ठीक है। तो फोर एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, cos पाई बाई थ्री की वैल्यू होती है वन बाई टू, तो x की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास यहाँ से, x की वैल्यू हो जाएगी greater than equals to one by eight. तो x is greater than equals to one by eight. अब इसको अगर हम नंबर लाइन पे प्लॉट करेंगे तो ये हमारे पास नंबर लाइन हमारे पास कुछ इस तरीके से होगी, और यहाँ पे ये हो जाएगा माइनस इनफाइनाइट, ये इनफाइनाइट, और यहाँ पे सेंटर पे जीरो लिखेंगे। तो one by eight positive term है, यहाँ पे जीरो से बड़ी है, तो यहाँ पे कुछ, यहाँ पे मैं मान लेता हूँ वन बाई एट, और वन बाई एट के इक्वल, वन बाई एट के इक्वल भी है और वन बाई एट से बड़ी भी है। तो इसके आगे जितनी भी सारी वैल्यूज हैं वो सब इसका डोमेन है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, domain of f x, domain of f x ये हो जाएगा हमारे पास x belongs to closed interval one by eight, one by eight के इक्वल भी हो सकती है। अगर वन बाई एट के इक्वल पुट होगी तो उस केस में हमारे पास एफ एक्स जो है वो जीरो आ जाएगा, तो वो भी डिफाइंड है। तो one by eight, one by eight से लेकर इन्फिनिटी तक, इन्फिनिटी पे ओपन इंटरवल लगा देंगे, तो ये हमारे पास, ये हमारे पास एफ एक्स का डोमेन आ जाएगा और यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।